हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे Thandiria cafe चैनल पे। तो गाइस, आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने jk bank atm से कैसे अपने mini statement बड़े आसानी से निकाल सकते हैं सिर्फ एक मिनट में। तो यहाँ पे मैं आपको mini statement निकालने का पूरा प्रोसेस बताने वाला हूँ step by step, तो बिल्कुल भी स्किप मत करना जिससे आपको mini statement निकालने में कोई कंफ्यूजन हो। तो गाइस, इससे पहले एक छोटी सी बात बताना चाहता हूँ कि अगर आपको लगता है कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा और बेल आइकन का बटन प्रेस करके जाइएगा, जिससे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। तो गाइस, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ कि mini statement क्या होती है। तो यहाँ पर देखिए, तो जब भी आपको अपनी ट्रांजैक्शन की डिटेल देखनी होती है, जब आपने एक मंथ में कितने पैसे निकलवाए हैं या कितने पैसे डिपॉजिट करवाए हैं, तो वो आपकी सारी डिटेल mini statement में आ जाती है जब आप एटीएम कार्ड लगा के अपनी mini statement निकलवाते हैं। तो कई बार क्या होता है कि आपको अपनी डिटेल देखने के लिए बैंक की लाइन में लगना पड़ता है एंट्री करवाने के लिए अपनी पासबुक पे। तो यहाँ पे आपकी mini statement काम आती है, जिससे आप बड़ी आसानी से निकाल के अपनी सारी डिटेल देख सकते हैं। तो चलिए गाइज, आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखाता हूँ mini statement निकालने का तरीका। तो चलिए बढ़ते हैं एटीएम की तरफ। तो सबसे पहले यहाँ पे दे, आप देख लें जिस पे लिखा हुआ है one person at a time. तो यहाँ पे एटीएम के अंदर एक ही पर्सन अलाउड होता है, तो आपको अपने साथ किसी को भी लेके नहीं जाना है, जिसके वजह से आपका जो एटीएम कार्ड का पिन है वो सेफ रहे। सबसे पहले यहाँ पे देखिए, जब आप एटीएम के अंदर एंटर करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा फेस दिखाई देगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना कार्ड इंसर्ट कर लेना है। इंसर्ट करने के बाद आपके सामने welcome to J and K bank का ऑप्शन आ जाएगा। तो उसके बाद ऑटोमेटिकली वहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा please wait reading chip data. तो उसके बाद आपके सामने ऑटोमेटिकली आ जाएगा प्लीज़ चूज़ द लैंग्वेज. आपको इसमें से एक लैंग्वेज चूज़ कर लेनी है, चाहे इंग्लिश, हिंदी, उर्दू, आप कुछ भी लैंग्वेज चूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इंग्लिश चूज़ कर लेता हूँ। इंग्लिश चूज करने के बाद यहाँ पे देखिए ऑप्शन आया था एंटर पिन जनरेट पिन। तो यहाँ पे आपको एंटर पिन पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप एंटर पिन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको अपना पिन डाल लेना है, जो भी आपका सीक्रेट पिन है तो यहाँ पे डाल लें। तो यहाँ नीचे बटन दिए हुए हैं, यहाँ पे प्रेस करके तो अपना पिन एंटर कर लें। जैसे ही आप पिन एंटर करेंगे उसके बाद आपके सामने ये ऑप्शंस आ जाएंगे, first cash withdrawal, balance inquiry, card service, issue statement. तो ये आपके सामने सारे ऑप्शन आ जाएंगे। आपको इनमें से एक चूज करना है, इशू स्टेटमेंट। आपको इशू स्टेटमेंट के बटन पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा प्राइमरी अकाउंट। तो यहाँ पे आपको प्राइमरी अकाउंट पे क्लिक कर लेना है। तो उस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा please select the account type. आपका अकाउंट किस टाइप का है, करंट है, सेविंग है या ओडी है, आपका जिस जो भी अकाउंट है तो वहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। तो मेरा सेविंग अकाउंट है तो यहाँ पे मैं सेविंग अकाउंट पे क्लिक कर लेता हूँ। जैसे आप सेविंग अकाउंट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये ऑप्शन आ जाएगा do you want receipt to be printed. क्या आपको इसके साथ रिसिप्ट भी चाहिए? तो आपको अगर रिसिप्ट चाहिए होगी तो इस पर यस कर लेना है, अदरवाइज आपको नो कर लेना है।
तो यहाँ पे मैं यस कर लेता हूँ। तो यस करने के बाद इसकी रिसिप्ट निकल के आ जाएगी। तो यहाँ पे आपको शो हो जाएगा ट्रांजैक्शन कंप्लीट। जो रिसिप्ट निकल के आएगी उसमें आपका पूरा डाटा दिया होगा एक मंथ का, उसमें सारी ट्रांजैक्शन बताई होंगी। तो आपको अपनी रिसिप्ट निकाल लेनी है और इसके बाद अलार्म बजेगा तो आपको अपना एटीएम कार्ड भी निकाल लेना है। तो गाइस यही था mini statement का प्रोसेस। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो और दोस्तों को भी शेयर करें और गाइस सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। तो थैंक यू गाइस, मिलते हैं अगली कोई न्यू वीडियो में।